आयला नो वन PODIOKAST आया। चमायला हलकट, अरे कोई नहीं, नंबर वन है वहाँ। तो नमस्कार मंडली, welcome to अपना चैनल, जहाँ पे मेरे मन को जो भाया उसके बारे में मैंने बात किया, क्योंकि दुनिया में लोगों ने बस झंडू बाम लगाने का, आन दिवस पर काम करने का। लेकिन मेरा PODIOKAST को चालू करने से पहले टाइटल पढ़ लेने का रे बाबा। पर इस सफ़र का हम करेंगे आगमन एक देसी सीरीज़ के रिव्यू से। अगर आगे आगे आने वाले टाइम पे मेरे मन को जो भाया उसके बारे में तो मैं बात करेगा ही, लेकिन इस बार अपन पहले बात करेंगे इस सीरीज़ के बारे में। आपने अगर मेरा व्लॉग नहीं देखा तो मेरे चैनल पे जाकर आप मेरा व्लॉग देख सकते हो, जहाँ पे मैंने इस सीरीज़ का रिव्यू किया है। लेकिन अगर आपके पास वो देखने के लिए टाइम ही नहीं है तो तुम लोग डायरेक्ट मेरा रिकॉर्डिंग सुन सकते हो। तो इसमें बस मेरा आवाज़ सुनने का एंड अपने आंखों को आराम देने का। तो बात करने वाले हैं हम आज the last hour series के बारे में, जो हाल ही में Amazon Prime Video पे आया है। तो अगर आपके पास प्राइम वीडियो का सब्सक्रिप्शन है तो आपके लिए एक ज़बरदस्त supernatural drama thriller murder series आया है, वो है आखिरी घड़ी। तो ऑलमोस्ट चार घंटे का सीरीज़ है जो आठ एपिसोड में डिवाइडेड है। तो आप अगर आराम से देखने वालों में से हो तो आप आठ दिन में ये देख के ख़त्म कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास चार घंटे हैं देखने के लिए तो ये चार घंटे का सीरीज़ आप एक ही दिन में देख कर ख़त्म कर सकते हो। इस सीरीज़ का डायरेक्टर है Amit Kumar और नवाजुद्दीन सिद्दीकी का मानसून शूट आउट के डायरेक्टर और राइटर भी रह चुके हैं। और अपने पुराने अच्छे दोस्त Asif Kapadia, जो एक यूके के फिल्म डायरेक्टर राइटर प्रोड्यूसर हैं, उनके साथ मिलकर ये सीरीज़ निकाला है। अभी बहुत सारे लोगों को ये शायद पता नहीं कि ये कहानी लिखने में अमित की बीवी का भी बहुत बड़ा हाथ है। इस सीरीज़ में आपको देखने मिलते हैं Sanjay Kapoor after a long time, जो अरूप सिंह का रोल निभा रहे हैं, एक डीसीपी पुलिस ऑफिसर है। Shaylee Krishen, जो Sanjay Kapoor की बेटी का रोल निभाती हैं, जिनका नाम परी है इस सीरीज़ के अंदर। Shahana Goswami ने लिपिका बोरा का किरदार निभाया है, जो खुद भी एक पुलिस ऑफिसर हैं इस सीरीज़ के अंदर। देव का किरदार निभा रहे हैं पुणे के FTI graduate major in direction and screenplay writing. वो अभी तक इतना ज़्यादा फेमस तो है नहीं। उनकी पैदाइश सिक्किम में हुई है और हमेशा से Amit Kumar के संपर्क में रहे, बल्कि वो कहते हैं कि अमित के ज़्यादा आग्रह से ही ये सीरीज़ करने में वो तैयार हुए थे। तो उनका नाम है Karma Takapa. अभी बात करते हैं कि क्या है इस सीरीज़ की कहानी। तो हाल ही में विधवा हुए डीसीपी अरूप सिंह अपने बीवी के अकस्मात मौत के बाद सोचते हैं कि मुंबई के बिजी लाइफस्टाइल से थोड़ा कहीं दूर बाहर निकलकर अपने बेटी के साथ वक्त बिताएंगे और एक स्ट्रेस फ्री लाइफ जिएंगे। इसी सोच से उन्होंने अपना ट्रांसफ़र नॉर्थ ईस्ट में करा लिया था, एक हिमालय के पहाड़ों में बसे गांव में। और जॉब के पहले ही दिन स्टेशन में एक केस आता है और एक नए डीसीपी बनने की रिस्पॉन्सिबिलिटी से वो सोचते हैं कि चलो भाई, केस के बहाने से हम लोगों से भी मिल लेंगे, लोकेशन भी देख लेंगे और अपने को क्राइम सीन भी पता चलेगा कि क्या है क्या नहीं। क्राइम सीन पहुंचते ही उन्हें एक बंगाली एक्ट्रेस और उसके ड्राइवर की लाश मिलती है और यही होता है अरूप सिंह का पहला मर्डर केस। तो जिस बंगाली ACTORS का मौत हुआ है उसका पिता दुबई में एक बहुत बड़ा व्यापारी है। तो उसने इस केस सॉल्व करने वाले को 30 लाख का इनाम घोषित किया है। अभी ऐसे पहाड़ी इलाकों में लोगों के लिए 30 लाख मतलब 3 करोड़ के समान होता है। केस की छानबीन शुरू हो जाती है और एक लीड को फॉलो करते करते वो एक घने पाइन फॉरेस्ट एरिया में पहुंच जाते हैं और वहां पे अचानक एक छोटे से मुठभेड़ में संदेह के रूप में दो लोगों की मौत हो जाती है, जिसमें एक बुजुर्ग इंसान और एक जवान लड़का होता है और यही लड़का होता है देव का भाई। कौन है देव? देव एक बहुत ही सरल सामान्य व्यक्ति है जो पहाड़ों में रहता है, जिसके पास एक खास शक्ति है और इन शक्ति के कारण उसे शामन या फिर नेपाली में झाकरी भी कहते हैं। शामन या फिर झाकरी तो आत्माओं से बात तो कर ही सकते हैं, लेकिन एक खास दिया लगा के इस शक्ति से आत्माओं को महसूस करते हैं, उनसे बात भी कर सकते हैं और मरे हुए इंसान की आत्मा को दूसरी ओर छोड़ आते हैं। अभी सीरीज में उन्होंने दूसरी ओर मतलब एक नदी या फिर समंदर का किनारा दिखाया है। एक छोटा सा नाव आता है, वहाँ पे वो मरे हुए इंसान के आत्मा को छोड़ता है और फिर वो चले जाते हैं। अब बसे उस धुंध में वो लोग कहाँ जाते हैं ये तो अभी तक बताया नहीं। देव भी उसी जंगल में बांध चलाए के ज्ञान बढ़ाने की प्रैक्टिस कर रहा होता है और अरूप और उसकी टीम वहां पे पहुंचने से बस कुछ ही देर पहले उसने एक लाल साड़ी में औरत को देखा होता है जो पहाड़ के एक तरफ जा रही होती है। अभी उसने कभी इन पहाड़ों में इस औरत को पहले कभी देखा नहीं होता है, इसलिए देव उसका पीछा करता है, लेकिन वो अचानक से गायब हो जाती है और उसी समय उसे एक लड़की दिखाई देती है जो पहाड़ के एक कोने से नीचे छलांग लगाकर अपने जान देने की कोशिश कर रही होती है। उसी समय देव जाकर उस लड़की को बचा लेता है। बस ये होने के बाद ज्यादा बिना कुछ कहे वो लड़की वहां से निकल जाती है और देव फिर से अपनी जगह आकर ज्ञान में लग जाता है, लेकिन गोलियों की आवाज सुन के उसका ध्यान बढ़ जाता है और वहां पे जाकर देखने के बाद उसे पता चलता है कि उसका भाई तो मर चुका है। लेकिन अपने भाई के आत्मा से बात करने की इच्छा से वो अपने शक्ति का उपयोग करके वो पता लगाता है उसे कोई और नहीं तो एक पुलिस वाले ने ही धोखे से 30 लाख का पैसा हड़पने के चक्कर में असली खूनी को पकड़ते कौन बैठेगा, उसमें तो काफी वक्त चला जाएगा, इसलिए फटाफट किसी को भी पकड़ के ठोक डालो, मतलब ये केस भी क्लोज हो जाएगा और पैसे भी मिल जाएंगे, जिससे अपना लाइफ सेट हो जाएगा। <laughs> पर अरूप को इसके ऊपर बिल्कुल भी भरोसा नहीं होता है, क्योंकि एक मुंबई में रहने वाले बंदे को ये पहाड़ों में रहने वाले लोगों के अंधविश्वास पे बिल्कुल भी विश्वास नहीं होता है। लेकिन जिन पुलिस वालों ने देव के भाई को मारा होता है वही पुलिस वाले अरूप और देव को मारने आते हैं क्योंकि उन्हें शक आता है कहीं अरूप इस झाकरी के बातों को सच मानकर कहीं उनके ऊपर शक न कर ले, और अगर उसने इस झाकरी के बात को मान लिया तो फिर उनकी पोल खुल जाएगी। और अरूप भी भाव लेता है कि झूठे सबूत उसे दिए गए थे, जबकि उनके ऊपर तो किसने हमला ही नहीं किया था। और वो दोनों पुलिस वाले अरूप और देव को मारने के लिए आते हैं और इसी मुठभेड़ में गोली लगने की वजह से देव घायल हो जाता है, लेकिन अरूप की जान बचा लेता है। तो घायल होने की वजह से अरूप उसे अस्पताल ले जाता है और ठीक उसी जगह ले जाता है जहां पे बंगाली ACTORS और उस ड्राइवर की लाश रखी होती है। और देव को होश आने के बाद अरूप देव से उस एक्ट्रेस की आत्मा से बात करके उसे किसने मारा ये पता करके बताने के लिए बोलता है। लेकिन देव कहता है कि आत्मा शरीर छोड़ चुकी है और वो उससे बात नहीं कर पाएगा। लेकिन उसके ड्राइवर को देख के वो उसे तुरंत एक कड़े के वजह से पहचान लेता है, और क्योंकि ये कड़ा एक खास लोगों को ही पहनाया गया होता है और वो लोग ठीक ऐसे ही शक्ति का अभ्यास कर रहे होते हैं और अमू के दल में ही थे। और ये देखकर उसे समझ आता है कि अमू का धोखे से खून करने वाला और ड्राइवर का खूनी तो कोई और नहीं, अमू के उस खास शक्ति के तलाश में निकला हुआ यामा नाडू ही है। कौन थी अमू और कौन है यामा नाडू? ये वही लोग हैं जिन्होंने बचपन में देव को अगवा किया था और उसे शामन की शिक्षा दी थी। देव के जैसे काफ़ी सारे बच्चे थे जिन्हें उन्होंने अगवा भी किया था। कुछ ऐसे स्पेशल बच्चे जिन्हें आम इंसान समझ नहीं पाते, उनमें से देव भी था और अमू ही थी जिसने देव को समय के बहाव पर नियंत्रण करने का पहला कदम सिखाया था, जिसे पता नहीं कि अमू ने वो शक्तियां मरते हुए किसे दी थी, इसलिए यामा नाडू अभी सारे झाकरियों को जो उसके दल में थे उन्हें मारते हुए निकला है, और जिसके तलाश में निकला है वो कोई और नहीं तो देव के पास ही शक्तियां हैं। तो अभी देव को तो पता चल गया कि अभी यामा नाडू तो अभी उसी के पास आएगा शक्तियां लेने के लिए, और देव को एक बार उसने मार दिया और अगर वो शक्ति यामा नाडू के हाथ में लग गई तो समय और मौत पे दोनों पे नियंत्रण कर पाएगा। अभी क्योंकि अप्रत्यक्ष रूप से देव इस मर्डर केस का जुड़ चुका है तो अरूप उसे कहता है कि तू मेरा लोकल इन्फॉर्मेंट का काम कर ले। और क्योंकि अरूप ने देव की शक्तियां देखी हैं इस्तेमाल करते हुए और ये भी जान चुका है कि यामा नाडू देव की तलाश में निकला है, तो अगर देव हमेशा अरूप के साथ रहेगा तो केस सॉल्व करने में बड़ी आसानी होगी, और अगर इस केस में आगे और कोई मरेगा तो देव उसकी जानकारी निकाल के बताएगा कि उसे किसने मारा, कब और क्यों। तो इसी भरोसे से देव और अरूप साथ में रहने लगते हैं और देव हमेशा अरूप की मदद कर रहा होता है इस केस के अंदर और इसी बीच उनके बीच में एक बहुत अच्छी गहरी दोस्ती भी बनने लगती है। अब दोस्ती के नाते अरूप एक दिन देव को बोलता है कि चल मेरे घर खाना खाने के लिए आ जा। तो उसी दिन जब देव अरूप के घर जाता है, देव की मुलाकात होती है ठीक उसी लड़की से जिसे उसने पहाड़ों के नीचे कूदने से रोका था और तभी उसे पता चलता है कि उसका नाम है परी, जो अरूप की बेटी है। और अपने माँ के मौत के बाद वो बड़ी उदास रहती है और उसे जीने में बिल्कुल भी रस नहीं। साथ में जब तीनों खाना खाने के लिए बैठते हैं तभी देव के लिए तो परी के साथ तो दूसरी मुलाकात है, जबकि परी कहती है कि उसने देव को कॉलेज के बाहर देखा था और परी के लिए ये मुलाकात तीसरी बार है। तो अरूप कहता है देव तो पूरे दिन उसी के साथ था, तो कॉलेज के आसपास तो देखना संभव ही नहीं। तो जिसे कॉलेज के पास देखा था वो कौन था? और अगर देव था तो देव मान क्यों नहीं रहा है? और अगर देव था तो पूरे दिन अरूप के साथ कौन था? देव क्या छुपा रहा है? और अगर कुछ छुपा नहीं रहा तो परी झूठ क्यों बोल रही है? क्या यामानाडु देव को मार के ले पाएगा वो अमो की खास शक्तियां, या देव खुद ही उस खास शक्ति का उपयोग करके बदलेगा समय के बहाव को? इस सीरीज के ये सारे राज जब आप इसे देखोगे तभी ही खुलेंगे और कई सारे राज आने वाले आगे सीजन के लिए दबे रहेंगे। अब जितना रहस्यमय ये कहानी लग रही है उतना ही रहस्यमय इस सीरीज की कहानी है। <laughs> क्या हुआ, कुछ अजीब लग रहा है मेरा स्टेटमेंट? टेंशन मत लो, जाओ और देख लो ये सीरीज, फिर शायद आप लोगों को पता चलेगा कि क्यों मैंने ऐसे कहा। तो मैं पहले ही बता देता हूँ, इस सीरीज में कोई भूत या आत्मा कुछ नहीं है। तो अगर ऐसे सोच रहे हो कि यहाँ पे आप लोगों को चुड़ैल, भूत, आत्मा वगैरह ऐसे कुछ देखने के लिए मिलेगा तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। या फिर ऐसे किसी के गर्दन घूमते हुए, टांग घूमते हुए कुछ दिखने वाले, उल्टे टांग वाले भूत बिल्कुल भी कोई दिखने वाला है नहीं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ है वक्त का खेल और आपको आत्माएं दिखने के लिए मिलेंगी, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ इंसानों के ही आत्मा होंगे, कोई और भूतों के नहीं। अगर इस सीरीज़ का मेन चीज़ देखने के लिए जाओगे तो ये आपको एक अलग आयाम या फिर अलग डायमेंशन में ले जाती है, जो बहुत ही रेयर हमें देखने के लिए मिलता है काफ़ी सारे सीरीज़ में। डायरेक्टर उसे और अच्छे से दिखा सकते थे, लेकिन मेरे ख्याल से ये स्टार्ट है तो शायद you know उसने जैसे इमेजिन किया हो उसे वैसे ही लगा हो, उसने उसी हिसाब से दिखाया हो। लेकिन शायद ही अभी इसका सीज़न टू या सीज़न थ्री जब आएगा तब हमें कुछ नया देखने के लिए मिलेगा। अगर आप समझना चाहते हो कि उसने कैसे लेयर्स यूज़ किए हैं तो आपको मेरा व्लॉग देखना पड़ेगा, वहाँ पे आपको समझ में आएगा एग्जैक्टली वो कैसे दिखाया है। या फिर आप जब सीरीज़ देखोगे तभी आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा कि जब स्क्रीन साइज चेंज हो रहा है, जब कलर ग्रेडिंग चेंज हो रहा है, तब वो एक डायमेंशन में चलेगा। It is not a dream, it is a dimension. एक डिफरेंट डायमेंशन है जो एक आम इंसान देख नहीं सकता, लेकिन जो देख पाते हैं उन्हें आम इंसान या फिर साधारण इंसान उसे पागल कहता है। लेकिन वो लोग पागल नहीं या फिर अजीब नहीं, वो सिर्फ उस डायमेंशन को देख सकते हैं या फिर भाप सकते हैं, बस इतनी है उनकी गलती और कुछ नहीं। तो इस सीरीज़ की कहानी बहुत ही अलग हटके और कुछ नया टेस्ट, नया फ्लेवर लेकर आएगा। खास करके मेरे को इस सीरीज़ का जो पसंद आया वो है लोकेशन। लोकेशन पहाड़ी इलाका मतलब आसाम, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, दार्जिलिंग, ये सब यूज़ किया गया है। तो ये एक बहुत ही अलग डायमेंशन, अनटच्ड इंडिया का पार्ट है जहाँ पे बहुत कम लोग गए हैं और ज़्यादा एक्सप्लोर कर नहीं पाए हैं। ज़्यादा से ज़्यादा हम नॉर्दर्न पार्ट्स मतलब दिल्ली और उसके बाद कश्मीर और लद्दाख, लद्दाख भी अभी अभी कहाँ लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं, लेकिन नॉर्थ ईस्ट का मोस्टली ज़्यादा एक्सप्लोर्ड नहीं है। और वहाँ पे खास करके ये शूटिंग होने की वजह से इस सीरीज़ को एक अलग फ्लेवर, टेस्ट और स्पेसिफिकली जब डायरेक्टर ने यहाँ पे लोकल लोगों को लेकर ये सीरीज़ शूट किया है तो वो एक बहुत ही अलग लुक लेकर आ जाता है, जहाँ पे लोगों की बहुत ही नेचुरल एक्टिंग है। यहाँ पे कोई भी, भी आपको ग्लैमरस एक्टिंग बिल्कुल नहीं दिखेगा। इस सीरीज़ में आपको टोटल नेचुरल एक्टिंग दिखेगा, मतलब इवन देव जो लीड एक्टर है उसका भी एक्सप्रेशन आपको बहुत ही साधारण या फिर कभी-कभी आपको लेम लग सकता है, लेकिन शायद ही ये कैरेक्टर में ऐसा लिखा हुआ था कि कैरेक्टर हमें उसी टाइप का चाहिए जिसका ज़्यादा एक्सप्रेशंस ना हो। मे बी उसका वो एक्टिंग जॉनर नहीं है, लेकिन एफ टी आई से सीखने के बाद कैसा है कि बेसिक्स तो सबको सीखना ही पड़ता है। तो एक्टिंग ऐसा नहीं कि उसको एक्टिंग आता नहीं है, उसने अपने लाइंस बराबर बोले हुए हैं, स्क्रिप्ट बराबर पढ़ा है, तो ऐसा नहीं है कि you know आपको एकदम टोटली ऐसा कुछ अजीब एक्टिंग लगेगा। लेकिन जो ओवरऑल जो कंसेप्ट है, ओवरऑल जो एक्टिंग है, ओवरऑल जो नेचुरल फीलिंग फ्लो एक इस सीरीज़ को जो ले आता है वो बहुत ही बढ़िया है। तो मैं कहूँगा आपको जब भी वक्त मिले ये बैठ के आप सीरीज़ देखिए, आपके पूरे फैमिली के साथ देख सकते हो, लेकिन बच्चों के साथ थोड़ा देखते वक्त कॉशियसली रहो क्योंकि इसके अंदर कोई न्यूडिटी बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन थोड़े बहुत बोल्ड सीन है और you know आत्मा वगैरह दिखाना और मरते हुए लोगों को दिखाना, तो ये थोड़ा मतलब you know थोड़ा स्ट्रेसफुल हो सकता है बच्चों के लिए। लेकिन फैमिली के साथ तो एब्सोल्युटली वॉचेबल सीरीज़ है ये। और एक जब नया हट के सीरीज़ अमेजोन पे आ रहा है तब मैं कहूँगा कि ये मिस ना करें। सर्टनली एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सीरीज़ तो बिल्कुल नहीं है, लेकिन एक आउटस्टैंडिंग है, कुछ थोड़ा हटके स्टोरी है और उसके अंदर इतने सारे लेयर्स डाले हुए हैं कि वो second season, third season, fourth season कहीं पे भी ओवरलैप कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं होने वाला है कि आप लोग ये सीरीज देखते हो बिल्कुल भी बोर हो जाओगे और आपको कुछ समझ नहीं आएगा। First episode yes absolutely it's very boring. जब मैंने खुद ने स्टार्ट किया था तो मुझे बहुत ही बोरिंग फीलिंग हो रहा था ये सीरीज देखने के लिए। मुझे ऐसा लग रहा था मैं क्या देख रहा हूँ यार, मैंने क्यों लगा दिया, मुझे नहीं देखना है, कुछ इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, कुछ मज़ा नहीं आ रहा है, कुछ फ्लेवर नहीं लग रहा है, बहुत ही लेम एक्टिंग लग रहा है सब लोगों का और बहुत ही स्लो लग रहा है ये सीरीज़। लेकिन यकीन मानो सेकेंड एपिसोड के बाद या सेकेंड एपिसोड स्टार्ट होने के बाद ये जो सीरीज़ एक अलग कैच पकड़ता है, एक अलग पेस पकड़ता है, वो बहुत ही सही है। सीरीज़ ओवरऑल स्लो ही है। द रीज़न मुझे ऐसा लगता है उन्होंने स्लो रखा है क्योंकि लोग पहले समझ पाए कि कंसेप्ट क्या है। तो अगर लोग समझ ही नहीं पाएंगे तो लोगों को कुछ मज़ा ही नहीं आएगा।
आ, मेरे ख्याल से डायरेक्टर ने बहुत कोशिश किया है कि एक आम इंसान को भी समझ में आए कि इस सीरीज़ के अंदर क्या चल रहा है। ऐसे नहीं कि एक टाइम के बेस के ऊपर सीरीज़ है, समय के ऊपर सीरीज़ है, सोल दिखाया है, डायमेंशन दिखाया है, आत्माएं दिखाए हैं, एक झांकरी मतलब जो आत्माओं से बात कर सकता है ऐसे दिखाया है। तो इसके अंदर ओवरलैपिंग काफ़ी सारा है, लोकेशन काफ़ी नया है, तो लोगों को वो अंडरस्टैंड भी होना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि हमने काफ़ी सारे रीजन्स जो इंडिया में है जैसे कि नॉर्थ और साउथ, उसको थोड़ा बहुत हम समझ पाए हैं, लेकिन north east part is always untouched. तो it sometimes becomes very much difficult कि वहाँ पे क्या होता है, उनकी लाइफस्टाइल कैसी है, उन लोगों का सोच कैसा है, वो कैसे चीज़ों को एनालाइज करते हैं, ये सब हमें समझ नहीं आता ईजिली। इसलिए शायद ये सीज़न थोड़ा स्लो है, लेकिन I I somehow feel that second season third season is going to be outstanding. तो मैं कहूँगा जब ये सीरीज़ देख रहे हो थोड़ा पेशेंस रखो और सीरीज़ देखो, आपको 110% मज़ा आएगा। सिनेमेटोग्राफी इज़ वेरी गुड और म्यूज़िक जो है, जो जिसके बारे में मैं ब्लॉग में बोल नहीं पाया, इसका म्यूज़िक बहुत ही ज़बरदस्त कैच है। जब वो एक डायमेंशन में चले जाता है, या फिर I am not just talking about dimension but in generally जब इसका जो म्यूज़िक, जो साउंड ट्रैक, जो बैकग्राउंड म्यूज़िक दिया है वो बहुत ही ज़बरदस्त दिया हुआ है। और एक ख़ास म्यूज़िक है, जब आप ये सीरीज़ देखते वक्त सुनोगे, जब तक ये सीरीज़ ख़त्म नहीं करोगे तब तक आपके दिमाग में ये सब चलता रहेगा। तो बस आज के लिए इतना ही, इतना ही रखूँगा मैं, ज़्यादा लंबा नहीं खींचूंगा बेवजह, नहीं तो आप लोग भी बोर हो जाओगे। मैं इतना ही कहूँगा, जाओ सीरीज़ देखो, अच्छा बनाया है, एक अलग चीज़ है सुपर नेचुरल थिंग के ऊपर और क्राइम मिस्ट्री अंदर, मतलब उसका थ्रिलर क्राइम मिस्ट्री डाला हुआ है, तो एक अलग, एक अलग लुक दिया है उस सीरीज़ को। तो जाओ एंजॉय करो। और आपको मेरा ये नो वन PODIOKAST कैसे लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ, और मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब 110% करो। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो अपने दोस्तों को भी शेयर करो, और कमेंट में मुझे बताना ज़रूर कि भाई आपको लग कैसे रहा है, ताकि मुझे भी समझ में आए कि मैं किस चीज़ के बारे में बात करूं या फिर मैं कौन सी चीज़ के बारे में बात ना करूं। तो thank you everyone for coming to my channel. You have a wonderful day ahead, take care and as usual tension लेने का नहीं, माँ बाप को परेशान करने का नहीं, एंड बाजू वाले को बेवजह छेड़ने का नहीं। चलो बाय बाय।